नमस्कार दोस्तों, हिंदू धर्म दर्शन पॉडकास्ट में मैं रुचि भैराली आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, सावन का महीना है और बहुत सारे अनगिनत सवालों के जवाब पाने के लिए हम पहुंच चुके हैं H.S.Rawat जी के पास। तो आइए आज सावन पर चर्चा करते हैं H.S.Rawat जी के साथ। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार नमस्कार नमस्कार, धन्यवाद।
तो सावन का महीना इतना पवित्र, इतना इतना अच्छा, कहते हैं ना कि जब बारिश की बूंदें पड़ती हैं तो ना केवल हमारा समाज, हमारी धरती पूरी साफ हो जाती है, पशु पक्षी जो कभी नहाए नहीं उन पर भी पानी पड़ता है और सारी धरती जो है चमकने लगती है, धुल जाती है और एक फ्रेशनेस आ जाती है जीवन में, एक नई उमंग आ जाती है। सावन का महीना बहुत कुछ तरह से देखा गया है। जैसे कुछ लोग कहते हैं कि ये बहुत ही पवित्र महीना है, भोलेनाथ का समय है, भोलेनाथ के बारे में हमें जानना चाहिए, उनके मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। लेकिन सही तरीका क्या है शायद आज भी हम नहीं जानते और यही सब जानने के लिए हम आपसे एक सवाल पूछेंगे आज कि हमें बताएं कि सावन का महत्व भारत में बहुत है, लेकिन सही तरीका क्या है सावन को सेलिब्रेट करने का, सावन के समय का पूरा लाभ उठाने का क्या तरीका है?
रुचि जी, हिंदुस्तान के अंदर भारत भूमि जो देवभूमि है, इसके ऊपर जो भी त्यौहार होते हैं उन सबका वैज्ञानिक आधार होता है।
अच्छा।
होली का भी एक वैज्ञानिक आधार है और दिवाली का भी एक वैज्ञानिक आधार है।
जी। जी।
दिवाली जो होती है उस पर अंधेरा रहता है और उस समय सूर्य नीच का होता है।
हम्म।
सूर्य नीच का होता है, अंधेरा भी होता है, अमावस्या भी होती है।
हम्म हम्म।
साल में सबसे ज्यादा भयभीत अगर कोई दिन होता है तो दिवाली वाला दिन होता है।
हम्म। दिवाली का दिन होता है, सही बात।
लेकिन ऋषियों ने इस बात को समझा और उन्होंने कहा कि पूरे देश के अंदर, पूरे विश्व में दीपक जला दो।
अंधेरे को दिए की रोशनी में डुबा दो।
जितनी नेगेटिव ऊर्जा है, जितना विषवर्धन हो रहा है, उसको दमन कर दो।
हाँ जी, दमन कर दिया जाए।
उसका एक रहस्य है।
हम्म,
और वहां से फिर सर्दी की शुरुआत होती है।
बिल्कुल।
वो एक ऐसा समय होता है जहां पर ऋतु परिवर्तन होता है।
हम्म,
मनुष्य उससे पहले कुछ और होता है, उसके बाद कुछ और होता है, शरीर को समय लगता है। ऐसे होली का भी होता है।
जी।
आप सर्दी से निकल करके बाहर आते हैं,
जी,
फिर गर्मी की शुरुआत होती है और उस समय पूर्णिमा होती है, होली पर पूर्णिमा होती है।
बिल्कुल। हम्म, पूर्णिमा होती है।
बिल्कुल जस्ट छह महीने के आसपास अपोजिट हो जाते हैं वो।
हम्म,
और उस कंडीशन में क्या होता है कि आप गर्मी की तरफ भाग रहे होते हैं, तो आपका जो शरीर है, जिस बारिश को छोड़ा था उस बारिश की तरफ दोबारा जा रहे हैं तो आपको गीला कर करके कर करके पूर्णिमा का जो प्रभाव है फुल, वो होली वाली जो पूर्णिमा होती है ना, वो सबसे ज़्यादा
हम्म।
आदमी को कहीं ना कहीं परेशान करेगी, क्योंकि वहाँ से आगे फिर चरम सीमा की तरफ गर्मी बढ़ती है, बढ़ जाती है।
गर्मी, गर्मी की तरफ जा रहे हैं।
तो वहाँ आपको स्नान करा दिया जाता है, खूब नहाओ पानी से,
कितनी सुंदर बात है, कितनी अच्छी वैज्ञानिक आधार पे हम बात कर रहे हैं।
ठीक है ना, वैज्ञानिक आधार है। ऐसे ही सावन की बात करते हैं।
हम्म।
सावन का भी बड़ा वैज्ञानिक आधार है।
हम्म।
एक तो श्रवण नक्षत्र,
जी।
दूसरा सूर्य का कर्क राशि जो चंद्रमा की राशि है उसके ऊपर भ्रमण, और तीसरा आधार है कि हमारे शास्त्रों में, पुराणों में कुछ कहानियां हैं।
हम्म।
जब समुद्र मंथन हुआ तो उस समय जो चौदह रत्न निकले थे, उस समय हलाहल विष भी निकला था।
जी। हम्म। जी।
वो विष को भगवान शंकर ने पी लिया।
पी लिया।
अब विष पीने के बाद तो जलन होती है, तड़फन होती है, बहुत ज़्यादा अंदर से आग उगलता है आदमी।
बिल्कुल।
तो उस समय देवताओं ने पानी उनके ऊपर डाला,
बारिश हो गई।
पानी बहुत ज़्यादा डाला कि विष का असर कम हो जाए,
हम्म, हम्म, हम्म।
और पानी डालते रहे डालते रहे, उस विष का असर कम करते रहे।
काम करते रहे।
और वो भी सावन का ही महीना था।
हम्म।
समुद्र मंथन जब हुआ था सावन सावन के महीने में ही हुआ था।
जी।
तो तब से ये परंपरा शुरू हुई कि भगवान जो शिव हैं वो एक लिंग रूप में हैं,
हम्म।
लेकिन कुछ कुतर्की और कुछ ऐसे लोग जो भगवान शिव के शिवलिंग को वो शारीरिक लिंग के तौर पे देखते हैं, बड़ा गलत है, उनकी बुद्धि भ्रष्ट है, निंदनीय है।
हम्म। हम्म। निंदनीय है।
हमारे यहाँ पर पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, संस्कृत में तीन प्रकार के लिंगों की कल्पना है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे ही वो पुल्लिंग जो शब्द है ना, वो पुरुष को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म। हम्म।
यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे,
हम्म।
वो जो रूप है वो ब्रह्मांड का रूप है।
हम्म।
जब पृथ्वी और जब ये प्रकृति जो है पूरी की पूरी प्रलय में जाती है तो इसी रूप के लिंग में बनती है वो।
हम्म। हम्म।
लेकिन लोग हिंदू धर्म को, कुछ ईसाई, कुछ इस्लामिक लोग, कुछ अपने हिंदू धर्म के लोग
हम्म।
जिनकी मति भ्रमित हो गई है, वो इसको बोलते हैं कि भाई शिवलिंग और योनि की पूजा करते हैं।
हम्म।
उनको ये नहीं पता कि पृथ्वी अपने आप में एक योनि है,
जिसमें सबने समा जाना है।
सब ने समाना है।
उन मूर्खों को ये नहीं पता कि पृथ्वी में कोई भी चीज़ आप डालते हो, बीज डालते हो तो वहां से कोई चीज़ निकलती है।
हम्म।
जो चीज़ निकलती है वो शिवलिंग के रूप में निकलती है। अंडा भी शिवलिंग के रूप में निकलता है, कोई भ्रूण भी ऐसे ही तैयार होता है।
जी। जी।
ऋषियों की इतने दिव्य ज्ञान को ना कुछ मूर्खों ने बड़ा बेकार कर दिया।
हम्म। अपनी तरह से तोड़ मरोड़ के परोस दिया है जिसमें कोई सत्य नहीं है।
मैं इन मूर्खों को ये बताना चाहता हूं जो शिवलिंग के ऊपर आरोप लगाते हैं, आप मेरे साथ चलिए अभी बारिशों के अंदर, मैं लेके चलता हूं इनको, और मैं एक ऐसे जंगल में लेके चलता हूं जहां लकड़ियां सड़ रही हों, और लकड़ियों के ऊपर जो कुकुरमुत्ता बनता है ना, कई लोग उसकी सब्जी भी बनाते हैं।
हम्म। जी। जी।
जब वो लकड़ी फूल करके अपने रूप में आती है, छतरी टाइप बनती है, उससे पहले का उसका रूप देखना, वो शिवलिंग का रूप होता है।
हम्म। हम्म।
आप गेहूं के उगने के तरीके को देखना,
हम्म।
आप गुठली आम की को बोइए, उसको निकलते हुए देखिए किस रूप में निकलती है।
फिर किस रूप में निकलती है। बहुत सुंदर।
तो ये प्रकृति का लिंग, प्रकृति का ही रूप है, लेकिन मूर्खों के सामने तो किसी की नहीं चलती।
हम्म।
<laughs> इसलिए प्रकृति का जो स्वरूप था भगवान का, भगवान शिव का, वो लिंग रूप में उनके ऊपर जल चढ़ाने की प्रथा शुरू हो गई कि भाई प्रकृति के ऊपर जल चढ़ाओगे
हम्म। जी। हम्म।
तो शांत रहेगी, क्योंकि जल जो है वो हमारे जीवन का आधार है, चौरासी लाख योनियों का आधार है, पेड़ पौधों का आधार है, सबका आधार है।
आधार है।
और श्रावण के महीने के अंदर जो बारिश होती है, भारत भूमि के ऊपर जो होती है, और जहां जहां भी जिस महीने में जहां पर होती है, जहां बारिशें ज़्यादा होती हैं, वहां अगर देखा जाए तो पृथ्वी के ऊपर जो पॉल्यूशन होता है बहुत ज़्यादा, लाखों करोड़ों गाय भैंस का गोबर होता है, लाखों करोड़ों लोगों की वहां पर मल विसर्जन करते हैं, गंद कचरा पड़ा होता है।
हम्म।
वो पृथ्वी के ऊपर जो पानी बरसता है, बारिश आती है, सारी सड़कें साफ कर देता है, वो सारे पेड़ पौधों को साफ कर देता है। पृथ्वी के ऊपर गंध होती है, उसको उठा करके जा करके समुद्र में फेंक देता है और समुद्र में मछलियां उससे पेट भरती हैं। इसका मतलब ये रहा कि जो सावन का महीना है ना, हमारी पृथ्वी की सफाई तो करता ही करता है, साथ में हमें अगले जितने चार पांच महीने तक बारिश रहेगी, समय का चक्र है, उतने समय तक हमारे शरीर के अंदर भी जल की मात्रा बढ़ी रहती है।
हम्म।
जो ड्राइनेस हमारे शरीर में हो जाती है, शुष्क हो जाता है सर्दियों के अंदर और गर्मियों के अंदर, उसको ये बढ़ा देता है।
हम्म। ड्राइनेस हो जाती है, बिल्कुल। क्या बात।
तो श्रावण का जो महीना होता है इसमें सोमवार की ज़्यादा वैल्यू रहती है,
सोम।
क्योंकि सोमवार चंद्रमा का वार होता है और चंद्रमा शिवजी का वार होता है।
जी। हम्म, हम्म।
इसलिए अगर सोमवार को प्रदोष व्रत आ जाए तो वो पूजा सर्वश्रेष्ठ होती है।
हम्म।
सावन के सोमवार की सबसे ज़्यादा वैल्यू इसीलिए मानी गई है कि उस दिन तीनों चीज़ें एक हो जाती हैं।
एक हो जाती।
एक तो चंद्रवार हो गया, क्योंकि चंद्रमा मन से जाता है और चंद्रमा मन का कारक है, वो जल का कारक भी है और वो शिवजी का कारक भी है।
हम्म। हम्म।
वार भी उस दिन हो जाता है और प्रदोष काल जो होता है वो पूजा के लिए होता है।
हम्म।
दो घंटे चौबीस मिनट के आसपास वो समय होता है। तो ये चीज़ें जब एक साथ इकट्ठी होती हैं तो हमारी पूजा का महत्व बहुत बढ़ जाता है।
बहुत अच्छा असर डालेंगी।
तो श्रावण का जो महीना है सभी लोगों के लिए इसलिए ज़्यादा उत्तम माना जाता है पूजा पाठ के लिए।
हम्म।
अगर आप श्रावण के महीने में जल का दान करते हो, आपको कोई रोग है, विष से संबंधित कोई रोग है, जैसे कि भगवान शिव ने विष पिया था, आपके शरीर में जहरीली कोई चीज़ है, तो इस समय पर पूजा पाठ करने से आपको शांति मिलती है।
जी। हम्म। जी।
अभी आपने कहा कि कावड़ की बात करते हैं
जी। हम्म, अभी हम करेंगे, सवाल पूछेंगे इस पर।
तो उस पर पूछेंगे।
हम्म।
<clears throat> तो जो श्रावण का महीना है ये जल से रिलेटेड है, हमारे शरीर की शुद्धता के रिलेटेड है, भगवान शंकर से आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए ही होता है।
जी, तो हमने हर सोमवार को देखा कि जो अनमैरिड लड़कियां हैं उनको कहा जाता है कि सोलह सोमवार के व्रत रखो, सावन के व्रत रखो, तो तुम्हें एक अच्छे वर की प्राप्ति होगी। लेकिन जो महिलाएं शादीशुदा हैं वे भी रखती हैं, तो उसका क्या रीज़न रहता है?
देखिए, श्रावण के महीने के अंदर व्रत करने का एक साइंटिफिक रहस्य है,
जी।
क्योंकि मैं एक वैज्ञानिक और आध्यात्मिक गुरु भी हूं, तो इसलिए मुझे बताना पड़ता है ये सब चीज़।
जी, जी। और हमें इसी में मज़ा आता है क्योंकि आप हर बात का जो वैज्ञानिक आधार बताते हैं उससे चीज़ें बहुत खुलकर सामने आती हैं और नई जनरेशन को, आज की जनरेशन को वो बहुत पसंद है।
होता क्या है कि श्रावण का जो सोमवार का व्रत है उसको सबसे उत्तम बोला गया।
जी। हम्म।
उसके पीछे का कारण क्या है?
जी।
श्रावण के महीने में बारिश ज़्यादा होती है, उस बारिश में बैक्टीरिया होते हैं, आपका जो भोजन होता है वो बैक्टीरियल हो जाता है, उसमें फफूंद आ जाती है और सबसे ज़्यादा संभावना ये रहती है कि वो दूषित ना हो जाए, ऊपर से कोई जल की बूंदें आ गई या वो हवा जो होती है उसमें कहीं ना कहीं ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो इधर के उधर आते रहते हैं, जल्दी ख़राब होने की बात होती है।
हम्म। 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 जल्दी खराब होता है,
और अगर गलती से जल उसमें आ गया तो और पॉइजनिंग हो सकती है।
हम्म।
हमारे शरीर के साथ भी ऐसा ही होता है।
हम्म।
अगर हम श्रावण के सोमवार के दिन, एक तो सोमवार का दिन और वो चंद्रमा का वार है और उस दिन फिर बारिश भी हो रही है, अगर उस दिन हम ना खाएं कुछ तो हमारे शरीर के अंदर कोई भी फूड पॉइजनिंग होने का खतरा नहीं रहेगा।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज, हम ध्यान करते हैं उस दिन तो आप भगवान शिव के बहुत नज़दीक हो जाते हैं। इसलिए नज़दीक हो जाते हैं कि बहुत ईजीली होता है उस दिन।
हम्म।
आपने कई बार देखा होगा कि लोग एकादशी का व्रत करते हैं।
जी। हम्म।
इसका मैंने रहस्य भी बताया था एक बार कि एकादशी का व्रत करना चाहिए और साथ में चावल भी नहीं खाने चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अब वो तो भोजन है, चावल हो चाहे गेहूं हो, कुछ भी खाओ आप, लेकिन चावल क्यों वर्जित हैं एकादशी के दिन?
हम्म, हम्म।
तो मैंने इसका एक कारण बताया था कि वर्जित इसलिए हैं कि उस दिन चंद्रमा का जो नक्षत्र होता है रोहिणी, और चंद्रमा के जो नक्षत्र होते हैं उनसे एक महीना छोड़ के एक महीने सूर्य का भ्रमण होता है, जो उस दिन एकादशी के दिन वो खाने को पॉइजन बना देता है पेट के अंदर, क्योंकि हम चलते तो सूर्य की किरणों से ही हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। जी।
तो सोमवार के दिन भी यही होता है कि श्रावण के सोमवार के अंदर अगर आपने भोजन ले लिया उस दिन, तो आपके पॉइजनिंग के खतरे बन जाते हैं।
हम्म, तो पॉइजन। बहुत सुंदर।
इसलिए उस दिन गंगा जल, तुलसी का पत्ता डाल करके गंगा जल पीने का विधान है, क्योंकि शरीर के अंदर कोई पॉइजनिंग और या बैक्टीरिया ना आ जाए,
हम्म। हम्म। उसे ठीक करने के लिए। हम्म।
उसको सही करने के लिए।
बहुत सुंदर।
तो हमारे यहाँ पर हर चीज़ का एक रहस्य होता है कि भाई
हम्म। रहस्य है और उसका साथ में ही उपाय भी है कि कैसे उसे ठीक किया जा सकता
अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ रुचि जी, स्त्रियों को शुक्रवार का व्रत बोला जाता है।
जी जी। जी।
क्यों बोला जाता है? मंगलवार का व्रत क्यों नहीं बोला जाता? और मंगलवार का पुरुषों को व्रत बोला जाता है, उनको शुक्रवार का क्यों नहीं बोला जाता?
जी।
शुक्रवार हमारे शरीर के अंदर वासना का कारक है, शुक्र।
हम्म।
और शुक्रवार को अगर आप खट्टी चीजें खाते हैं तो शुक्र का प्रभाव बढ़ जाता है, खटाई बंद होती है उस दिन।
हम्म। बिल्कुल।
अगर आपके शरीर के अंदर वासना की गति बढ़ गई और शुक्रवार के दिन वासना की गति शरीर में बढ़ती है, तो आदमी की तपस्या भंग ना हो जाए कहीं, इसलिए शुक्रवार का स्त्रियों को व्रत बोल दिया कि कहीं वो आचरण विहीन ना हो जाए, इसलिए उसको बोलते हैं कि भाई आप सोमवार का और शुक्रवार का व्रत कर लो,
हम्म। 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 व्रत रखा है। हम्म। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
है ना।
हम्म, हम्म।
मंगलवार का पुरुष को बोला जाता है भी तो हनुमान जी का करो, क्योंकि मंगलवार एनर्जी का कारक है, इसमें ऊर्जा होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें ओज होता है शरीर के अंदर, मसल्स का कारक है ये।
हम्म।
अगर उस दिन ज़्यादा खाओगे तो आपकी मसल्स एक्टिव हो जाएंगी और उसको शांत करने के लिए।
शांत करने के लिए।
और मसल्स एक्टिव हुई, ओज ज़्यादा बढ़ गया तो भी वासना बढ़ेगी। इसलिए आपके अंदर वासना बैलेंस रहे।
हम्म।
पुरुष को मंगलवार का व्रत और स्त्री को शुक्रवार का व्रत इसलिए बताया जाता है।
बहुत अच्छा। और ये बहुत ही बढ़िया बात है कि पूरी चीज़, पूरी सृष्टि को एक बैलेंस करने का कितना तरीका है, कितना अच्छा है। और देखा देखी में व्रत करने का कोई मतलब नहीं है अगर हमें उसका सही अर्थ नहीं पता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया।
नहीं पता
तो आगे हम बढ़ते हैं, एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहती हूँ कि अब सावन में कांवड़ शुरू हो जाएंगे, रास्ते बंद हो जाएंगे, नीलकंठ महादेव तक पहुँचने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, लेकिन आजकल वो जो डीजे और इतनी मतलब कहनी चाहिए कि भगवान के नाम पर इस तरह का नाच गाना चल पड़ता है कि वहाँ भक्ति की जगह लोगों को दिक्कतें आती हैं, सड़कें ब्लॉक हो जाती हैं, रास्ते बंद हो गए हैं।
जी।
और ऐसा भी देखा गया है भांग के नाम पर, शराब के नाम पर, भगवान के नाम पर इन चीज़ों का सेवन किया जाता है। और रास्तों पर हम देखते हैं कुछ तो वाकई में आपको लगेगा, चाहे एक छोटी सी कांवड़ लेकर जा रहा हो, कि उसके अंदर भक्ति नज़र आती है, लेकिन वो जो होते हैं कि गोल्डन अवार्ड दिया गया है इस कांवड़ को, सिल्वर अवार्ड मिला है और उसके साथ एक पचास सौ लोगों का जमघट है, ये भक्ति का रूप अच्छा कभी-कभी लगता है और कभी-कभी बहुत बुरा लगता है, अखरता है। तो ये कितना सही है? क्या ऐसा होते रहना चाहिए या इसमें बदलाव आने चाहिए?
देखिए रुचि जी, <clears throat> सनातन हिंदू धर्म बड़ा विशाल है,
जी।
इसने कोई भी फील्ड को छोड़ा ही नहीं है
छोड़ा नहीं। हम्म।
जिसमें चार वेद, अठारह पुराण, एक सौ आठ उपनिषद हों, है ना, साठ नीतियां हैं इसमें, इसमें सब कुछ समाया हुआ है।
जी।
हम खाली एक किताब के ऊपर आधारित नहीं है कि खाली हमने खाली कुरान को रट लिया या बाइबल को रट लिया, वो नहीं है। हमारे यहाँ पर भगवान को याद करने के कई तरीके हैं।
हम्म।
एक तरीका होता है ध्यान योग का, उसमें हर कोई नहीं जा सकता। भगवान का याद करने का ध्यान योग भी बड़ा अच्छा तरीका होता है। उसमें आप सिर्फ मेडिटेशन करते हैं और अपने शरीर के अंदर अपनी वाम नासिका, दाईं नासिका के माध्यम से सांस प्रक्रिया को कंट्रोल करते हुए आप धीरे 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 अपने पांचों प्राणों को लय में लेकर के आते हैं, सातों चक्रों को में लेते हुए और सहस्रार चक्र से लेकर के भगवान के संपर्क में आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो बहुत ही थोड़ी कठिन प्रक्रिया है, उत्तम है, साधना है, उसमें आपको डिस्टरबेंस नहीं चाहिए।
लेकिन उत्तम है, साधना। हम्म।
तो ये ध्यान योग है जो हमारी गीता में बताया गया, इसको हर कोई नहीं कर सकता।
हम्म।
क्योंकि इसको करने के लिए आपको अपने शरीर को बहुत साधना पड़ेगा।
हम्म।
इसके लिए राजयोग की भी आवश्यकता है आपको, अष्टांग योग की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
ये सब मिक्स है, राजयोग और ध्यान योग।
हम्म, हम्म।
एक होता है हमारे यहाँ पर भक्ति योग।
जी।
भक्ति योग में आदमी हरे रामा हरे कृष्णा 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 हरे रामा हरे कृष्णा, यानी अपने ध्यान को ना भटकने दे कहीं, वो इधर से उधर इधर से उधर सिर को करते रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब मैं ऐसे करता रहूं, हरे रामा हरे कृष्णा हरे रामा कृष्णा हरे रामा हरे कृष्णा हरे रामा हरे कृष्णा। अब मैं इस इन द मेन टाइम को सोचने की कोशिश करूंगा, सोच ही नहीं सकता।
हम्म, वो पैटर्न बन गया,
पैटर्न बन गया कि मैं एक बार इधर जा रहा है ध्यान, एक बार इधर जा रहा है। तो ये हमारा भक्ति योग है कि हम
जाप रहे हैं, जाप कर रहे हैं।
बस हरे रामा हरे कृष्णा। एक ये भी भगवान को याद करने का तरीका है, है ना।
जी, जी।
एक सबसे आसान है वो डीजे वाला,
<laughs> आया।
कि आप नाचते हुए गाते हुए बस भगवान में लीन हैं, गाना बज रहा है, भजन बज रहा है और आप बस उस पर नृत्य कर रहे हैं, नृत्य कर रहे हैं, खाली उस भजन के ऊपर नृत्य कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये भी एक ध्यान पूजा करने का एक तरीका होता है।
हम्म।
लेकिन अब कौन कितनी तेज आवाज़ में इसको यूज करता है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है।
हम्म, हम्म।
कुछ लोग तो ऐसे होते हैं तेज आवाज़ में इसको पसंद करते हैं, कुछ होता है हल्की लय में पसंद करते हैं, है ना।
हम्म।
तो वो नाचने वाला भी कुछ ध्यान योगी है। बहुत सारे जो हमारे संत हुए हैं उन्होंने नृत्य योग जो है इसको भी कहीं ना कहीं पूजा पाठ में शामिल किया है।
किया है।
आचार्य रजनीश ने भी, वो पहले नचाते थे खूब, फिर सुलाते थे खूब, फिर ऐसा उनकी प्रक्रिया मैंने सुनी है, मैंने कभी उनको देखा तो नहीं, लेकिन कई जगह ऐसा होता है कि पहले आप खूब नाचो, भगवान को याद करते हुए नाचो, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप नाच रहे हैं तब भी आप एकाग्र हैं, और एकाग्र होना ही भगवान की पूजा है, है ना। तो इसलिए ये जो कावड़ के अंदर जो लोग नाचते हुए गाते हुए आते हैं वो भी भगवान की लय में मिलाते हुए आते हैं। बशर्ते कि कोई नशा करके ना हो, बशर्ते कोई शराब पी के ना चल रहा हो, बशर्ते कि कोई आवारागिर्दी के तौर पर कुछ ऐसे नेगेटिव एलिमेंट जो जाते हैं वो नहीं होने चाहिए। अदरवाइज नाचना भी एक प्रक्रिया है।
नाचना भी।
जी।
हम्म, लेकिन हम ये देखते हैं कि सभी लोग बिल्कुल भक्ति रस में लीन हो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। बहुत सारी घटनाएं, बाइक पर लोग निकल जाते हैं, तेज़ बाइक चला रहे हैं और हम तो जी जल लेकर आए हैं, हम कांवड़ के पीछे हैं। तो ये देखा देखी में कहीं भक्ति पीछे छूट जाती है, ऐसा महसूस होता है।
ये भक्ति जो होती है हठ योग की होती है।
हम्म।
एक भक्ति अष्टांग योग की होती है, एक हठ योग की होती है, जो लगातार इतना वजन डाल करके, इतना पानी लेकर के, गंगा जल लेकर के चलते हैं, जिद में चलते हैं, छाले पड़ जाते हैं, चलते रहते हैं, चलते ही रहते हैं, अपने अपने जो कावड़ जो होती है उसको नीचे नहीं रखते हैं, वो उनमें जिद है, हठ योग है।
हम्म, हम्म। हम्म। नीचे नहीं रखते हैं।
भगवान के साथ उन्होंने एक प्रण कर रखा है, प्रतिज्ञा कर रखी है कि नहीं, हम कुछ भी हो जाए, बीमार हो जाए, छाले पड़ जाए, कुछ भी, हम वहाँ पहुँचेंगे, हम वहाँ पर शिवलिंग पे जाकर के जल चढ़ाएंगे।
पहुंच। हम्म।
ये हठ योग का एक प्रकार होता है। लेकिन इसके अंदर जो बाइक पे चलते हैं और कुछ ऐसे होते हैं लोग जिनको घर में अच्छा खाना नहीं मिलता, या कुछ ऐसे वीकर सेक्शंस के जो लोग होते हैं, उनको लगता है पंद्रह बीस दिन हमें अच्छा खाने को मिलेगा, अच्छी सेवा होगी, लोग पैर भी छुएंगे हमारे और खाना भी मिलेगा और खूब सेवा होगी।
हम्म। हम्म।
कुछ इस प्रकार के लोग भी होते हैं, वो बाइक के ऊपर, मोटरसाइकिल के ऊपर अपना चले जाते हैं या पैदल पैदल भी चले जाते हैं, तो पंद्रह दिन उनको भी अच्छे से खाना मिलता है, भोजन मिलता है।
जी।
कुछ इस प्रकार के लोग भी होते हैं, लेकिन सभी भक्त नहीं होते, आ, कुछ भेड़ चाल के अंदर भी चले जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। सभी भक्त
लेकिन ज़्यादातर जो लोग वहाँ से इतना जल लेकर के जो चलते हैं और जो इतनी तपस्या लेकर के चलते हैं, वो हर वक्त भगवान को याद करते रहते हैं। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर बोल बम, हर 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 महादेव, हर हर महादेव, बम बम बोले, बम बम बोले, बम बम बोले, ऐसे करते हुए चलते हैं। तो उनका ध्यान जो है ना, साथ में हठ योग के साथ साथ भगवान के साथ भी जुड़ा रहता है।
जुड़ जाते हैं।
लेकिन इसमें कुछ एलिमेंट हर जगह होते हैं, इस प्रकार के एलिमेंट हो सकते हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए उनको, भगवान के नाम पर इस प्रकार की उपद्रव नहीं करनी चाहिए।
तो एक आखिरी सवाल ये रहेगा कि चाहे, अ, म-, मेल हो, फीमेल हो, बच्चे हों, इस सावन के मौसम में, इस सावन के पवित्र, अ, महीने में किस तरह से क्या व्रत रख के या कैसे कोई ऐसा उपाय है जिसे करके वो, अ, भोलेनाथ की कृपा पा पाएं?
सबसे ज़्यादा जो हम सोमवार का व्रत करते हैं वो बहुत ज़रूरी इसलिए हो जाता है कि आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा जो बीमारियां होती हैं सावन के महीने में होती हैं।
हम्म, जी।
ये कोई मैं वैसे नहीं कह रहा कोई मैं डॉक्टर हूँ, क्योंकि इस समय बारिश ज़्यादा होती है और बारिश से हमारा शरीर कहीं ना कहीं फफूंद आनी शुरू होती है, है ना।
स्किन में भी दिक्कत आने लग जाती।
कपड़े जो कप स्किन में प्रॉब्लम्स आती है, स्किन की डिसीजेज होती हैं, कपड़ों के अंदर बैक्टीरिया आ जाते हैं, वो प्रॉब्लम्स आती है। घर के अंदर आपने देखा स्मेल पैदा हो जाती है चारों तरफ से, तो वो बड़ी मुश्किल होती है। तो हमारे शरीर को शुद्ध रखने के लिए श्रावण का व्रत हमारे लिए बहुत उत्तम होता है और ये करना चाहिए। और साथ में अपनी साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। गीले कपड़े अगर हो जाते हैं तो उनको तुरंत उतारना चाहिए, नहीं तो शरीर के अंदर बैक्टीरिया इन्फेक्शन होने का योग बनता है। आपके बाहरी इन्फेक्शन को तो आप ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई अंदर हो जाता है तो दिक्कत आती है। तो सावन का भगवान का तो वार है ही, और साथ में आपके लिए शरीर के लिए भी स्वस्थ रखने का बहुत बढ़िया उपाय भी होता है।
तो आप सभी का सावन का महीना बहुत शुभ हो, इसी मनोकामना के साथ आज के पॉडकास्ट को हम यहीं विराम देते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।